Hello friends, welcome to our channel, the place of learning में आपका बढ़र साथ है, Java की फिरीज ले हमें अपने पिछी वीडियो में बहुत सारी टॉपिक कवर चर्द लिए हैं, like what is Java, History, Features of Java, Defense, CPU, C++ and Java और दूपिक, इन्हें लास्ट वीडियो में अपने अपना अपना Hello World का प्रोग्राम दिखा था, इसके अंदर मैंने Hello World प्रिंट कर आद दिखायता, इस कंसोल पे वो प्रोग्राम कैसे आया, कैसे अंटर वी वर्क किया, वो हम आज की वीडियो में देखेंगी, कि हमारा प्र 80 खोल्डर था, उस 80 खोल्डर के अंदर मैंने डबल टेख किया, दूप पे गए, जावा क्लास पे गए, प्लिक करके, मैं यहाँ पे आगए, जहाँ पे मुझे अपनी क्लास का नाम देना है, मैंने तो भी नाम देती, और उपके दबादो गे, तो मेरी क्लास ये बन जाए कंपाइलर ने मेरा सिस्टम डॉट आउट प्रिंट एलाइंट स्टेटमेंट देखा अपर यह हलो वर्ड कैसे प्रिंटिया इंटार्जम ही वह हम देखते हैं आपके वीडियों में ठीक है इसका पहले क्या होता है में आपनी कूली फाइल बनाते हैं फिसका नाम हम देते हैं प्रोग्राप मँद जावा ए Wak रीपरोग्राम यह लोगन इसके हैं मैं अपने प्रोग्राम फुर्रान करूंगी वैसे मेरा कंपाइलर चलेगा वो कंपाइलर क्या करेगा मेरे प्रोग्राम.java फाइल को .class file में convert कर देगा यह .class file क्या होगी यह convertable file होगी higher language to slider lower language that is assembly language क्या है lower language यह convert करेंगी अब यह lower language जाएगी किसके पास JBM के पास ठीक है यह क्या है virtual environment है Java का जिसके अंदर यह जाके किसले convert होगी bytecode में bytecode मतला binary format में 0 & 1 के format में convert होगी यह program मेरा run होकर मेरे console पे मेरा output दिखा दीगा ठीक है यह हो क्या in a short कैसे होता है एक पूरा phase एक program का starting से answer output ठीक है उसके पाद हम देखते हैं compile time क्या होता है फिर हम देखेंगे के run time क्या होता है ठीक है यह दो चीज़ों होती है program की compile कैसे होता है run कैसे होता है सबसे पहले औरी रेखते हैं कि what is called compile time compile time is the time period when a program code code is translated into low level code or machine code either by compiler or an interpreter compile time is the period of time from beginning to end of the course मतलब हो गया compile time एक ऐसा period है program का जब मेरा program जो लिखा है मैंने code लिखा है वो लो language से machine code में convert होता है ठीक है किसी भी compiler या interpreter के द्वारा लेंग मैंने जावा प्रोग्राम लिखा यह जावा प्रोग्राम मेरा क्या करेगा बाइट कोर्ड में convert होगा मतलब लेंग्वेज में convert होगा में compiler के द्वारा फिर यह बाइट कोर्ड मेरे JVM में जाएगा JVM इसको machine code में convert करेगा मतलब 01 के format करेगा और यह CPU के पास जाके मेरा output दिखा देगा मेरे console के simple यह हो गया मेरा compile time ठीक है ठीक है ठीक है त्योरी देखते है class loader are responsible for loading java classes dynamically into the JVM during runtime ठीक है class loader का काम क्या होता है runtime के time से यह dynamically जो हमारी file है convertible इसको right code है उसको JVM में load करता है इसका नाम क्या है class loader like मेरी program.class file program.class file और भी यह वाली file जब JVM में जाए ली तो JVM के पास क्या है class loader है जो कि क्या करेगा इस program.class file को dynamically JVM में load करेगा ठीक है वो load होने के बाद क्या होगा जो bytecode verifier है वो क्या करेगा bytecode verify एक gatekeeper है वो क्या करेगा ensure करेगा कि जो मेरा code है वो line to line अपना compiler तो एक बाद में पुरा code compile करेगा वट interpreter क्या करता है एक एक line को convert करता है यह चैप करेगा कि यह code सही से compile हुआ है के नहीं ठीक है फिर मेरा आता है interpreter interpreter क्या करता है an interpreter is a computer program that converts high level program statement into machine level language it converts code into machine code when the program is जुरा है अब यह काम तो compiler भी करता है same काम compiler का भी है इसके वो high level language को machine language में convert करता है बट compiler एक बार में पूरा code compile कर देता है और interpreter line to line करता है बस यही difference है दोन होगी ठीक है तो इनने क्या किया high level से machine level language में convert कर दिया और यह मेरा code convert होने के बाद एक hardware मतलब CPU के पास जाएगा और मेरा जो output है मेरे console पर दिखा रही है ठीक है तो in short मैंने क्या कहा मेरा प्रोग्राम का एक flow क्या हो गया कि मैंने अपनी file बन आई file जैसे मैंने run पर दबाया run क्या करेगा compiler compiler के पास जाएगा compiler क्या करेगा इसको फाइल को dot class style में convert करेगा dot class style मतलब पहले assembly language में convert होगा इसको बोलेगे bytecode अब वो bytecode जाएगा JVM के पास जो JVM क्या करेगा इसको machine code में convert करेगा machine code क्या है low level language है इना binary format जीरो बन के format में है और वह language अब समझ में आएगी 0 बन के format में और हमारा computer हमें हमारी फादेगा simple यह हो गया मेरा internal working और Java compile और run दोनों को होगी ठीक है thank you friends have a good day do like and subscribe my channel